नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से एक और बार black clover की जादुई दुनिया में स्वागत है। ये black clover का एपिसोड नंबर 75 है एंड सेवेंथ आर्क है, the royal knight arc. Royal knight एक स्पेशल मैजिक नाइट की टीम है जिसमें सिर्फ top powerful and talented magic knight ही शामिल हो पाएंगे। उसी के सिलेक्शन के लिए एग्जाम चल रहा है और पिछले एपिसोड में ही अपने हीरो आस्था की टीम समहाउ जीत गई। आस्था की टीम में मिमोसा एंड एक मिस्टीरियस जादूगर था जिसकी मिस्टीरियस पावर से ही वो जीत पाए। अब नेक्स्ट मैच है इन दोनों टीमों के बीच में। टीम डी में सारे ऐसे मैजिक नाइट्स हैं जिनको हमने अभी तक नहीं देखा होता, और वहीं टीम सी में होते हैं सोल, मैग्ना और ये चमकीले भाई साहब जिनका नाम है Kirsch Vermillion. और ये Kirsch Vermillion कोरल पीकॉक के वाइस कैप्टन है। इनका मैच स्टार्ट होने से पहले इन लोगों के बीच में आपस में बात होती है। आस्था की टीम ने अभी अभी मैच कंप्लीट किया है तो वो लोग अभी भी ग्राउंड पर होते हैं, यानी कि बैटल फील्ड पर। जब आस्था कहता है सोल एंड मैग्ना से कि तुम दोनों का तीसरा मेंबर कौन है, तो ये Kirsch Vermillion आके अपने आप को इंट्रोड्यूस करता है। आस्था कहता है वर्मिलियन? मिमोसा बोलती है हाँ ये मेरा बड़ा भाई है। वो अपना नाम बताकर कहता है ये दुनिया अगली लोगों से भरी हुई है और मैं क्यों इस पूरी दुनिया में सबसे ब्यूटीफुल पैदा हुआ। ये सब सुन के आस्था क्रीपी फील करता है और मैग्ना भी। मैग्ना बोलता है बंद करो ये सब। चमकीले भाई साहब कहते हैं इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है, तुम मेरे से जल रहे हो कि मैं बहुत सुंदर हूँ और तुम अगली हो। सोल भी बोलने लगती है कि मेरी कैप्टन चार्लोट से सुंदर और कोई नहीं हो सकता। उसके बाद अपने चमकीले भाई साहब सोल का जेंटली हाथ पकड़कर कहते हैं एक कन्या के मुंह से ऐसे शब्द नहीं निकलने चाहिए। कितनी शर्म की बात है, तुम्हारे पास मौका था सुंदर बनने के लिए, मुझे अपना मॉडल बना लो खुद को इम्प्रूव करने के लिए। ये सब सुनकर और देखने के बाद आस्था का क्या रिएक्शन होता है तुम खुद ही देख लो। वो मिमोसा के पास नचनियों वाला स्टाइल में घूमने वाला डांस करके जाता है और कहता है ओ मिमोसा, क्या तुम मुझे देखने आई हो सबसे सुंदर इंसान को? मिमोसा बोलती है सुंदरता का तो पता नहीं, पर तुमको देखकर उल्टी जरूर आ जाती है मुझे। चमकीला भाई साहब बोलते हैं क्या तुम मेरी सुंदरता को समझ नहीं पाई हो, क्या तुम बीमार हो, लाओ मैं तुमको हील कर देता हूँ। मिमोसा बोलती है बीमार तुम हो, तुमको हील होने की जरूरत है, और सच बोलूं तो मैं चाहती हूँ कि तुम पहले ही मैच में हार जाओ। चमकीला भाई बोलता है तुम हमेशा से ही जोक्स मारने में अच्छी नहीं हो, जोक्स मेरी तरह सुंदर होने चाहिए। आस्था सोचता है मिमोसा का भाई काफी यूनिक है, अब पता नहीं ये अच्छी बात है या बुरी। मिमोसा को काफी तकलीफ होती होगी इसको झेलने में। इस चमकीले जैसे भाई साहब को अपने इंडिया में देसी भाषा में बोलते हैं मीठे लोग। आस्था चमकीले से बोलता है hello nice to meet you.
चमकीले भाई साहब कहते हो तुम तो वही होगे ना कॉमनर, मुझे इस तरह से कैजुअली बात मत करो, मैं तुमको देख भी नहीं सकता। तुम्हारा ओरा और तुम दोनों ही अगली हो, तुम्हारी प्रेजेंस अगली, तुम्हारे कपड़े गंदे और मसल्स भी अगली। एक इंसान की बॉडी सुंदर होनी चाहिए जैसी वो होती है नेचुरली, बेमतलब शरीर को ट्रेनिंग देने की जरूरत नहीं होती, ये काम सिर्फ कमजोर लोगों के होते हैं। आस्था कहता है हाँ मैं पहले वीक था पर मैंने फिर ट्रेनिंग करी और अपनी बॉडी बना ली। मेरी बॉडी अगली हो सकती है पर ये मेरा वेपन भी है, यही मेरी ताकत है। फिर वो कहता है कि हम सब लोग एक प्री डिटरमाइंड मैजिक के साथ पैदा होते हैं। कहने का मतलब है कि पैदा होते ही एक इंसान के पास कितना मैजिक है, कम या ज्यादा, वो पहले से ही तय होता है। तो अगर कोई कम मैजिक के साथ पैदा हुआ होगा तो वो चाहे कितनी भी कोशिश कर ले उसके पास मैजिक कम ही रहेगा, इंक्रीज नहीं हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल के लिए एक रॉयल्टी जब पैदा होता है तो उसके पास काफी माना होता है। एट द सेम टाइम जब एक कॉमनर कॉमनर घर में पैदा होता है तो उसके पास कम मैजिक होता है। फॉर एग्जाम्पल ये चमकीले भाई का कंटेनर देखो, पूरा भरा हुआ है, तो वहीं आस्था का खाली है। ये कंटेनर ये दर्शाता है कि जन्म लेते ही उनके पास कितना प्री डिटरमाइंड मैजिक पावर है। आस्था कहता है प्री डिटरमाइंड मैजिक कंटेनर, मैं समझा नहीं। चमकीले भाई साहब कहते हैं तुम्हारा और तुम्हारा दिमाग दोनों ही अगली हैं, तुम जैसे बंदे मैजिक नाइट में कैसे आ गए। मिमोसा बोलती है किर्च तुमको ये टूर्नामेंट जीतना होगा। चमकीले भाई साहब बोलते हैं ओ मिमोसा तुमने मुझे अपना ही लिया। वो बोलती है नहीं, मैं ये इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि अगले राउंड में मैं और आस्था तुमको कुचल देंगे। सब लोगों का एक ही रिएक्शन एंड स्टेटमेंट होता है कि ये बंदा काफी फ्लैशी है, यानी कि चमकीला। और बेल भी वही बोलती है। फिर नोएल बोलती है कि वो है Kirsch Vermillion, मिमोसा का बड़ा भाई। जितना वो क्रीपी है उतना ही वो अनोइंग भी है। क्लाउस बोलता है ये कोई तरीका है उसको इंट्रोड्यूस करने का, वो दिखता कैसा है उसके बावजूद वो कोरल पिकॉक का वाइस कैप्टन है और इस टाइम वो अकेले खुद पूरी स्क्वाड को चला रहा है, जबकि कैप्टन साहिबा डोरोथी सो रही हैं। तो थोड़ा रिस्पेक्ट दो उसको। बेल कहती तुमने बोला वो दिखता कैसा है उसके बावजूद, इसका मतलब है कि तुम भी वही सोचते हो जो हम सोच रहे हैं कि वो अनोइंग एंड वियर्ड है। नोएल एंड यूनो भी कहते हैं हाँ चश्मिश तुम यही सोचते हो। सब बहुत देर से बकवास ही कर रहे हैं, इसलिए royal king and wizard king match को शुरू करते हैं। आस्था की टीम वापस से वेटिंग एरिया में जाने लगती है। आस्था मिमोसा के साथ बैठकर जा रहा होता है, इसलिए मिमोसा काफी खुश होती है कि आस्था उसके बहुत क्लोज है। आस्था कहता है जल्दी चलो, मुझे मैग्ना की टीम को चीयर्स करना है। जर्क्स कहता है कि तुम बहुत ज्यादा कॉन्फिडेंट नहीं हो, जो जीतेगा ना वो अगले मैच में यानी कि अगले राउंड में हमसे ही मुकाबला करेगा। आस्था कहता है जो तुमने मैच के दौरान कहा था तुम जीतने नहीं आए हो पर कोई इरादा है तुम्हारे मन में, उसका क्या मतलब था। मिस्टीरियस भाई साहब कहते हैं कि मैंने वो झूठ कहा था, आस्था कहता है कम ऑन बता दो, नो मोर सीक्रेट प्लीज। अगर हम तीनों एक टीम की तरह एक साथ इस गेम में फाइट करें ना तो हम ये गेम जीत सकते हैं। मिस्टीरियस भाई साहब बोलते हैं ठीक है, मैं तुमको फिर से एक चारे की तरह यूज करूंगा। इंग्लिश में इसके लिए एक वर्ड है जिसे बोलते हैं डिकोय। आस्था कहता है मेरा वो मतलब नहीं था। गेम शुरू हो जाता है और मैग्ना आग के गोले बरसा रहा होता है बेसबॉल स्टाइल में। वह सीधा बिना कोई प्लान के डायरेक्ट दुश्मन के क्रिस्टल को तोड़ने के लिए आगे बढ़ रहा होता है। जहां विजर्ड किंग मैग्ना के मैजिक को देखकर खुश हो रहा होता है, तो वहीं रॉयल किंग कहता है कि बिना कोई स्ट्रेटेजी के आगे बढ़ रहा है ये बंदा, इसका नाम काटो लिस्ट में से। दुश्मन भी अपना हमला करता है मैग्ना पर। वो अपने जादुई भेड़िया भेजता है मैग्ना की ओर। मैग्ना उनको मारते हुए कहता है सामने आओ ना, क्या डरपोकों की तरह छुपे बैठे हो। चमकीले भाई साहब अचानक से मैग्ना के पास आके कहते हैं तुम्हारा फाइटिंग स्टाइल अच्छा नहीं है, तुम काफी मेहनत कर रहे हो जबकि तुम्हारे पास long range and short term range दोनों तरह के अटैक्स हैं। अपने दुश्मन के माना फ्लो को अच्छे से रीड करो एंड then उन पे अटैक करो और अपने अटैक को उनके माना को सरेंडर कर दो। अगर ये करना सीख लो तो तुम्हारा फ्लेम और भी अच्छे से फायर होगा। ये बोल के वो वहां से गायब हो जाता है। मैग्ना सोचता है क्या डिफरेंट रेंज के लिए डिफरेंट स्पेल, यानी कि डिफरेंट रेंज के लिए डिफरेंट अटैक। वो सोचता है, ध्यान लगाता है और फिर जो पास होते हैं उनको पहले अटैक करके मारता है और फिर जो दूर होता है फिर उस पर अटैक करता है असली बंदे पर। सोल भी मैग्ना की तरह बिना कोई प्लान के सीधा आगे बढ़ रही होती है। दुश्मन सोल को अपने मड मैजिक में फंसाने लगता है। चमकीले भाई साहब सोल के पास जाके उसको भी एक एडवाइस देते हैं, कितना अनब्यूटीफुल मैजिक है तुम्हारा, एक बड़ा गोलम आराम से दुश्मन लोगों के लिए टारगेट बन जाएगा। तुम ना एक काम करो, अपने मैजिक से छोटे छोटे कई सारे गोलम बना लो। जो ये बड़ा सा पुतला दिख रहा है ना पत्थर का बॉडीगार्ड टाइप, तो उस बड़े से बॉडीगार्ड को छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड कर लो। सोल भी यही करती है और दुश्मन को घेर लेती है। चमकीले भाई साहब खुद क्रिस्टल को प्रोटेक्ट करते हैं। चमकीले भाई का एक दुश्मन पानी में होता है। वो कहता है कि तुमने अपने क्रिस्टल को बहुत खुले में रख रखा है। वो अपने मैजिक से हमला करता है, पर चमकीला भाई स्टार्टिंग से ही अलर्ट था। उसने पहले ही पूरे बैटल फील्ड पे अपना Cherry Blossom वाला लीफ छोड़ रखे हैं। वो अपने मैजिक से Cherry Blossom का तूफान ला देता है, जिसमें दुश्मन लोगों को बिल्कुल भी पता नहीं चलता कि वो किधर हैं और उनके ओपोनेंट किधर हैं, और इसी वजह से वो अपना मैजिक भी इस्तेमाल नहीं कर पाते। तो वहीं चमकीले भाई साहब अपने मैजिक से मैग्ना और सोल को रास्ता दिखाता है अपने अपोनेंट के क्रिस्टल तक और उनको कहता है कि जाओ और उनका क्रिस्टल फोड़ दो। सोल और मैग्ना दोनों मिलके उस क्रिस्टल को तोड़ देते हैं। जीतने पर जिस तरह से चमकीले भाई साहब पोज दे रहे होते हैं ना, उसी तरह से मैग्ना और सोल भी पोज देते हैं।
जीतने पर, और उन दोनों को बहुत अच्छा लग रहा होता है, जबकि वो काफ़ी इरिटेटिंग जबकि वो काफ़ी इरिटेटिंग होता है और बाद में वो काफ़ी एम्बेरेस्ड फील भी करते हैं सब लोगों के सामने। क्लाउस बोलता है कि ये पहले किर्च ने अपने फ्लावर मैजिक Cherry Blossom से खुद के क्लोन्स बना लिए अपने दुश्मन को कंफ्यूज करने के लिए, फिर अपने Cherry Blossom से एक तूफान ला दिया जिससे दुश्मनों को सही से दिखा नहीं, प्लस इसी वजह से वो अपना मैजिक इस्तेमाल भी नहीं कर पाए, और मैग्ना एंड सोल को उसने अपने मैजिक से रास्ता दिखा दिया उनकी क्रिस्टल तक। ये सिर्फ तभी पॉसिबल है जब किसी के पास बहुत सारा मैजिक हो, और इतना मैजिक सिर्फ रॉयल्टी के पास ही होता है। अब मैं समझा कि ये बंदा कोरल पिको का सक्सेसर यानी कि वाइस कैप्टन क्यों है, ऐसा क्लाउस बोलता है। आस्था कहता है वाओ मिमोसा, तुम्हारा भाई के पास तो कमाल का जादू है, ये पक्का तुम्हारा भाई होगा। मिमोसा बोलती है प्लीज ऐसा मत बोलो। वो चमकीला भाई साहब आस्था के पास आके कहते हैं दूर हटो अगली कहीं के, तुम मेरे स्पेस को गंदा कर रहे हो, यानी कि हवा को पोल्यूट कर रहे हो। अब तुम्हारी बारी है मेरे से फाइट करने की अगले राउंड में। तुम्हारे क्रैक कंटेनर में ज्यादा मैजिक नहीं है और मेरा मैजिक तुमको चूर चूर कर देगा। आस्था कहता है ओ अच्छा, पर एक चटका हुआ कटोरा भी काफी यूजफुल होता है। चमकीला कहता है तुम बहुत गरीब होगे तभी चटका हुआ कटोरा इस्तेमाल करते होगे। आस्था कहता है ऐसा नहीं है, वो कटोरा सिस्टर लिली ने हमारे लिए खरीदा था, ये तो सिस्टर लिली और मेरे बीच का प्यार है, मैं इसको हमेशा के लिए इस्तेमाल करूंगा। यूनो कहता है शांत हो जाओ, ये सिर्फ एक मेटाफोर था। जिनको अभी तक समझ नहीं आया ना, मैं उनको बता दूं कि चमकीला भाई साहब एक मेटाफोर यूज करता है, एक कंटेनर जो इंडिकेट करता है कि किसी इंसान के कंटेनर में कितना ज्यादा लिक्विड है, यानी कि कितना ज्यादा मैजिक पावर है उसके पास। जिस तरह से मैंने पहले समझाया था ना कि Kirsch एक एग्जाम्पल के तौर पर समझाता है कि किस इंसान के पास कितना ज्यादा प्री डिटरमाइंड मैजिक पावर होता है, उसी तरह से यहाँ पे भी वो एक मेटाफोर यूज करता है जो आज तक को समझ नहीं आया। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। ये Black Clover Epsiode 75 का part-1 है, जल्दी part-2 भी अपलोड कर दिया जाएगा। मैंने इस एपिसोड को डिटेल में एक्सप्लेन करने के लिए दो पार्ट में डिवाइड किया है, तो इसी तरह से वीडियोस आते रहेंगे। तो जिसने चैनल को सब्सक्राइब किया है उनको बहुत बहुत अरिगाटो। अगले पार्ट में हमको गोल्डन डाउन के वाइस कैप्टन का फाइट देखने को मिलेगा। तो जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद।